Hello friend, my name is Ashish, welcome to my YouTube channel Hunger Studies. तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे MAHATMA Gandhi के ऊपर। पूरा नाम Mohandas karamchand Gandhi और पूरा भारत उन्हें बापूजी और राष्ट्रपिता के नाम में से जानता है। तो आज हम उन्हीं गाँधी जी के बारे में बात करेंगे। आज हम इनके अफ्रीका दौरे की बात करेंगे कि कैसे गाँधी जी एक <clears throat> अफ्रीका में बड़े-बड़े आंदोलन किए और क्या-क्या काम उन्होंने वहाँ पे किया। तो वीडियो के अंत तक साथ बने रहें, तो हम आपके लिए ऐसे ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लाते रहेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों, 4 सितंबर 1888 को यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन में लॉ की स्टडी पूरी करने के बाद बैरिस्टर बनके ये भारत आए। शुरुआत में बम्बई में वकालत करने पर खास सफलता नहीं मिलने पर यह दक्षिण अफ्रीका चले गए। तो अठारह सौ तिरानवे में दक्षिण अफ्रीका गए तो वहीं से ही इनके राजनीतिक करियर की शुरुआत होती है। तो दक्षिण अफ्रीका में भारतीय होने के कारण इनके साथ बहुत भेदभाव हुआ, मतलब भारतीयों के साथ बहुत भेदभाव होता था। इन्होंने भी भेदभाव का बहुत सामना किया। एक बार तो इनके साथ इंसिडेंट होता है, इनको चलती हुई ट्रेन से बाहर फेंक दिया जाता है। तब जब ये फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट में बैठे होते हैं तो उन्हें यहाँ से उठने के लिए, इस ट्रेन से उतरने के लिए बोला दिया जाता है, पर गाँधी जी इसके लिए उन्हें मना कर देते हैं, तो उन्हें ज़बरदस्ती ही बाहर फेंक दिया जाता है। तो गाँधी जी ने गाँधी जी ने सोचा कैसे ये हमें इस ट्रेन से फेंक रहे हैं, तो क्यों ना हम इसे इन्हें अपने देश से ही बाहर फेंक दें। तो यह घटना उनके लिए एक मोड़ बनी और सामाजिक अन्याय के प्रति जागरूकता का कारण बनी। तो दोस्तों, उसके बाद हम अठारह सौ चौरानवे की बात करते हैं। अठारह सौ चौरानवे में foundation of Natal Indian Congress, Natal Indian Congress की गाँधी जी ने स्थापना की। तो गाँधी जी ने नटल, नटल की, नटल इंडियन कांग्रेस की स्थापना की। नटल एक South Africa में एक रीजन है जो इसका ईस्टर्न पार्ट है। हम आपको मैप में नटल दिखाते हैं, ये आप देख सकते हैं मैप में नटल है। अठारह सौ चौरानवे में अफ्रीका और भारतीयों के प्रति नस्लीय भेदभाव के खिलाफ अहिंसक विरोध प्रदर्शन किया। गाँधी जी नटल इंडियन कांग्रेस के सेक्रेटरी थे। इसमें एक प्रेसिडेंट भी होता था, उसको जो चुन के प्रेसिडेंट बनता था। अब्दुल्ला राजे आदम जाहवेरी इसके प्रेसिडेंट थे। और गाँधी जी फर्स्ट इंडियन थे जो नटल में, नटल की सुप्रीम कोर्ट में एडवोकेट के रूप में इनरोल हुए थे। तो उसके बाद हम अठारह सौ निन्यानवे की बात करते हैं। अठारह सौ निन्यानवे में foundation of Indian ambulance corps during Boer war. अठारह सौ निन्यानवे में बोर युद्ध के प्रकोप के दौरान अंग्रेजों के लिए भारतीय एम्बुलेंस कोर का आयोजन किया ताकि ब्रिटिश मान-, मानवता को समझ सकें और फिर भी भारतीयों के खिलाफ अंग्रेजों ने जाति भेद भेदभाव अत्याचार जारी रखा। और गांधी जी इस इंडियन एम्बुलेंस कोर में सार्जेंट मेजर का एक्ट किया करते थे। और गांधी जी को इंडियन एम्बुलेंस कोर के लिए बाद में केसर हिंद अवार्ड भी दिया गया ब्रिटिश द्वारा। ये उन्हें आफ्टर जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद दिया गया, उन्नीस सौ उन्नीस के बाद दिया गया। ये आप गांधी जी की मतलब पूरी ड्रेस देख सकते हैं आप, जब उन्होंने इंडियन एम्बुलेंस कोर के दौरान ये पहनते थे। उसके बाद हम 1904 की बात करते हैं, foundation of Indian Opinion magazines and Phoenix farm at Phoenix near Durban. उसके बाद डरबन में फिनॉक्स फॉर्म की स्थापना की, जहां गांधी ने अपने कैडर को शांतिपूर्ण संयम और सत्याग्रह के लिए प्रशिक्षित किया। इस फॉर्म को सत्याग्रह का जन्म माना जाता है। और गांधी ने वहाँ पे एक इंडियन ओपिनियन नाम की मैगजीन भी प्रकाशित की। यह मैगजीन 1904 से लेकर 1915 तक दक्षिण अफ्रीका में प्रकाशित हुई। ये आप देख सकते हैं इंडियन ओपिनियन की जो मैगजीन है, न्यूज़पेपर है, तो उसकी ये मतलब फ्रंट पेज है, मतलब किस तरीके से वो छपती थी। उसके बाद हम बात करते हैं 1906 की। First civil disobedience movement satyagraha against Asiatic ordinance transversal. उसके बाद गांधी का पहला अहिंसात्मक सत्याग्रह अभियान स्थानीय भारतीय अधिनियम के विरोध में आयोजित हुआ। जो Asiatic law amendment ordinance was signed into law of transversal. ये ट्रांसवर्सल अधिनियम था, इसमें जो मतलब इंडियन थे, जो एशियन थे, उनको मतलब वहाँ पे एक स्थान था, वहाँ पे आने के लिए स्पेशल एक रजिस्ट्रेशन करानी पड़ती थी, मतलब फिजिकल एग्जामिनेशन देना पड़ता था, मतलब फिंगरप्रिंट देने पड़ते थे और एक रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट बनवाना पड़ता था और हमेशा वो अपने साथ रखना पड़ता था। अगर वो ऐसा नहीं करते थे तो उनको फ़ाइन डाल दिया जाता था या उन्हें जेल में डाल दिया जाता था। ज़्यादा से ज़्यादा उन्हें उनके देश वापस भी भेज दिया जाता था। इस पूरे अधिनियम को ब्लैक एक्ट के रूप में जाना जाता था। इसका खुल के बहुत लोगों ने विरोध किया और गांधी जी भी इस विरोध में सभी के साथ मिले और इसमें बढ़ चढ़ कर भाग लिया और गांधी जी ने इसको सत्याग्रह के रूप में इस अभियान को शुरू किया। और 1907 में सत्याग्रह मतलब ब्लैक एक्ट के खिलाफ उन्होंने जारी रखा और 1908 में गांधी जी भी कुछ समय के लिए जेल गए और जितने भी सत्याग्रही अनुयायी थे मतलब बहुत लोगों को जेल में डाल दिया गया। जोहान्सबर्ग में आप देख सकते हैं, जोहान्सबर्ग का तो ये अभी का मतलब अभी का ये शहर है, मतलब पुराने यही जोहान्सबर्ग शहर में जेल थी, उसमें सभी को डाल दिया गया था। उसके बाद हम बात करेंगे 1910 की, foundation of Tolstoy farm later Gandhi Ashram near Johannesburg. Johannesburg मैंने आपको पीछे दिखाया था कि जोहान्सबर्ग शहर है नीचे।
हाँ, टोस्ट फॉर्म की गांधी जी ने स्थापना की थी। टोस्ट, Tolstoy farm की स्थापना मतलब वहाँ पर सत्याग्रह को विरोध के हथियार के रूप में ढाला जाता था। जो बहुत से सारे लोग थे वहीं पर ही आते थे Tolstoy farm में और गांधी जी के साथ उनके मतलब उस सत्याग्रह को आगे बढ़ाते थे। 1910 में इसकी स्थापना की गई थी और 1910 में इसको हेडक्वार्टर बना दिया गया सत्याग्रह वाल, सत्याग्रह के लिए अगेंस्ट इंडियन इन ट्रांसवाल। और इस आश्रम का नाम के पीछे एक रोचक कहानी है। एक रशियन थे, मतलब उनके उनका नाम था लियो टॉल्स्टॉय और उनकी 1894 में एक बुक आई थी the kingdom of God is with you. उस बुक से गांधी जी इतने प्रभावित हुए, उन्होंने अपने फार्म का नाम Tolstoy farm रख दिया। ये आप Tolstoy farm के बाहर आप देख सकते हैं। Tolstoy farm के बाहर गांधी जी अपने दोस्तों के साथ बैठे हुए हैं। उसके बाद हम 1913 की बात करते हैं। Satyagraha against de recognition of non Christian marriage in Cape Town. 1913 में ईसाई विवाह में ओवरराइड के खिलाफ लड़ाई लड़ी गई गांधी जी द्वारा। और उसके बाद 1914 में quit South Africa for ever and return to India, मतलब दक्षिण अफ्रीका को हमेशा के लिए छोड़ के वो भारत वापस आ जाते हैं। भारत आने के बाद उन्हें केसरी हिंद अवार्ड से नवाजा जाता है, क्योंकि उन्होंने इंडियन पुलिस कोर में बोर युद्ध के दौरान अंग्रेजों की सहायता की थी। तो दोस्तों, आज हमारी वीडियो यहीं पर समाप्त हुई। तो हमें इजाज़त दीजिए और अपना प्यार इसी तरह हमारे साथ बनाए रखिए। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें। अगर आप लाइक करेंगे तो हमारा मनोबल बढ़ेगा और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।